आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसी पॉइंट बताने वाली हूँ ना, अगर आपको किसी से बहुत ज़्यादा प्यार है या फिर आप उनके मन में बहुत ज़्यादा प्यार उत्पन्न करना चाहती हैं या चाहते हैं तो सिर्फ एक रामबाण उपाय को ज़रूर इस्तेमाल कर लीजिएगा। पूरी की पूरी वीडियो ज़रूर सुनिएगा। कई बार आपने सोचा है क्या कि बार बार उनके ख्यालात मन में क्यों आते रहते हैं, बार बार हम एक ही इंसान के बारे में क्यों सोचते हैं? लेकिन मैं आपको यही बोलूँगी कि थोड़ा सा ठहरिए, थोड़ा सा संभलिए और कोशिश करिए कि आप इस चीज़ का अंतर ज़रूर समझें कि ये आपका प्यार है या फिर अट्रैक्शन है। क्योंकि कई बार हम ह्यूमंस हैं, हमारा दिमाग अट्रैक्शन में भी काफ़ी ज़्यादा घूम जाता है, हम सच्चे प्यार की कीमत नहीं जान पाते हैं। लेकिन ये जो अट्रैक्शन है आखिर क्यों पैदा होता है, क्यों हमें बार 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 वो अट्रैक्शन होता है? और अगर आपको भी किसी को अगर अपने प्यार में अट्रैक्ट करना है, वो अट्रैक्शन जो होती है वो आपको ज़रूर इस वीडियो को देखने के बाद समझ में आएगी कि मैं कौन सी बातें बोल रही हूँ। क्योंकि आज की इस वीडियो में सिर्फ एक साइकोलॉजिकल टिप बताऊंगी जो कि काफ़ी ज़्यादा वर्क करती है और उससे आप उनके दिल में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड भी महसूस कर पाइएगा। वो भी आपके बारे में बार बार सोचेंगे। वो कैसे सोचेंगे? जिस तरह से आप सोचते हैं उसी तरह से वो भी सोचेंगी। ऐसा कैसे हो सकता है? तो देखिए, आपने देखा होगा कि बहुत सारे कपल्स होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा झगड़ा करते हैं, बहुत सारे डिस्प्यूट्स होते हैं, बार बार लगता है कि वो पहले वाला वो इंसान है ही नहीं, ये बिल्कुल चेंज हो गया है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके दोनों के बीच में कोई भी जानने सुनने या कोई भी एक ऐसी पॉइंट जिसके बारे में जानने की इच्छाएं हो रही हैं, उस तरह की कोई भी फीलिंग नहीं बची है। अगर कुछ ना कुछ ओपन एंडेड अगर आपने बात छोड़ दी है, खास करके जब अगर आपका प्यार का पहले स्टार्टिंग चल रहा है, जहाँ पर आप चैटिंग कर रही हैं, चैटिंग कर रहे हैं, या आपके वॉइस कॉल, वीडियो कॉल या फिर मिलने, जब भी आप कभी भी इस तरह की कोई भी एक्टिविटीज़ करेंगे, उसके बाद आपको एक चीज़ ओपन एंडेड ज़रूर छोड़नी है ताकि आपका नेक्स्ट जो बात है वो उसके साथ वो लिंक कनेक्ट हो पाए। आपको बहुत सारी अपने मन की बात बिल्कुल एज इट इज़ नहीं बतानी है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने एक बात पूछी, आप दस बात और ऊपर से बता रहे हैं, बिल्कुल ऐसी गलती मत करिएगा। आपको स्लोली धीरे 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 करके आपको एक एक बात एक एक बात उसके ऊपर कन्वर्सेशन करनी है और कोई ना कोई ऐसे टॉपिक ढूंढना है जो कि आपके कॉमन इंटरेस्ट में होना चाहिए। बात करने से बहुत सारी चीज़ें का पता चलता है। और आपने कभी सोचा है कि हमें कितना ज़्यादा अट्रैक्शन क्यों होता है? तो देखिए, अट्रैक्शन का एक बहुत ही गहरा नियम ये इस बात का है कि जब भी हम किसी सामने वाले के साथ अट्रैक्टेड होते हैं, हम उसकी सारी की सारी बातें जानने की कोशिश करते हैं। वो उसकी क्या पसंद है, उसकी क्या नापसंद है, उसकी फैमिली में कौन-कौन है, क्या चीज़ें चल रही हैं, जॉब कै-, कैसी है, किस कंपनी में है, कितनी सैलरी मिलती है, सारी कुछ चीज़ें हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं। और वंस अगर एक बार आपने सारी चीज़ें बता दी या आप बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए, फिर उतनी अट्रैक्शन आपके बीच में नहीं बच जाती है। तो आपको कोशिश ये करना है कि अगर उनको अट्रैक्टेड फील करना है, यानी कि वो आपके लिए भी अट्रैक्टेड फील करें, तो कुछ ना कुछ पॉइंट्स को आपको ओपन एंडेड ज़रूर छोड़ना है।
ज़रूरी नहीं है कि वो आपसे पूछे तो उसका तुरंत से तुरंत ही आप जवाब दे दो। आपको लगता है कि नहीं इट्स टाइम कि आपको अब चैटिंग बंद करनी चाहिए तो आप बिल्कुल बंद करिए, क्योंकि एक, एक नशा है, एक मैजिक है जो कि चैटिंग में ज़्यादा फील होती है, जो कि वॉइस कॉल या फिर जो वीडियो कॉल है उसमें उतनी ज़्यादा फील नहीं होती है। लेकिन जो चैटिंग का जो एक मैजिक है, मैं बता रही हूँ उन सारे लोगों की बात जिनके चैट्स आते हैं, जिनके कुछ ना कुछ मैसेजेस आते हैं, वो मुझे अपनी बातें बताते हैं और मुझे पता भी है कि चैट्स में कितनी ज़्यादा मैजिक है। तो वो मैजिक को अगर आपको बरकरार रखनी है, अट्रैक्शन आपको फील करना है, तो सबसे पहले मैं आपको यही बोलूँगी कि आप कुछ ना कुछ ओपन एंडेड बात ज़रूर छोड़ें। सारी की सारी मन में बातें बिल्कुल ना बता दें और अपने टाइम लिमिट को ज़रूर सेट करें। अगर उनसे बात करने की टाइम लिमिट अगर आपने 10 मिनट रखी है, 15 मिनट रखी है या मैक्स टू मैक्स आधे घंटे भी रखी है, तो उससे ज़्यादा दिन भर में बातें बिल्कुल ना करें। अब होता क्या है कि हम अट्रैक्शन इतना ज़्यादा फील करते हैं कि 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे और रात रात भर बातें कर रहे हैं, फिर भी उनकी जानने की इच्छाएं खत्म नहीं हो रही है। ये होता है आपका फर्स्ट अट्रैक्शन, जो कि आपका इन्फैचुएशन है, प्यार है। प्यार सच्चा प्यार नहीं है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अट्रैक्शन है। तो इसको अगर आपको लॉन्ग टर्म पे लेके जाना है तो आपको धीरे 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 शुरुआत करनी है, ताकि उनके सहन शक्ति के भी बारे में आपको पता चल सके। अब ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल बिल्कुल फ़ोन पे आपका हर कुछ हो रहा है, आप समझ सकते हैं कि अब मैं किसकी किसी बात कर रही हूँ। तो आपको वो सारी चीज़ों को देखना है कि वो पर्सन कितना ज़्यादा स्टेबल है, कितना ज़्यादा आपसे प्यार के रूप में वो ठहर सकता है, बातें कर सकता है, तब जाके ही आपको बहुत सारी चीज़ों को ऊपर खुलना है। और खुलने की जहाँ तक बात है तो नेक्स्ट वीडियो में मैं वो सारी बातें वहाँ पर पॉइंट्स को कवर कर पाऊंगी कि कितने लेवल तक आपको कौन सी बातें करनी है, कौन सी बातें नहीं करनी है, क्योंकि इसका बहुत ही गहरा असर आपके रिलेशनशिप में पड़ता है। बाद में जाके कोई ना कोई मुसीबतें भी होती हैं। तो आपको इसको प्यार को बिल्कुल अच्छे रूप में लेना है और ये समझने की कोशिश करना है कि ये फर्स्ट अट्रैक्शन है, ये आपका प्यार है या फिर सिर्फ और सिर्फ अट्रैक्शन है, जो कि एक अट्रैक्शन एक लड़का को लड़की से मिलने पे होता है, लड़की को लड़की लड़के से मिलने पे होता है। तो आप सिर्फ इतनी बातें समझ लीजिए कि आपको ये टाइम लिमिट ज़रूर सेट करनी है। ऐसा नहीं कि प्यार में, इमोशंस में आप बह जाओ और अपनी वो सारी बातें बता दो, अपने स्ट्रेंथ, अपनी कमज़ोरी, अपने मतलब सब कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि जहाँ पर आपके सारे राज खुलने, जहाँ पर अगर आपको लगता है कि मैं एक ओपन बुक हूँ और मुझे कोई भी पढ़ सकता है, वहाँ पर उस इंसान के अट्रैक्शन खत्म होगा ही होगा। यानी कि अपने आप को अगर आपको अट्रैक्टेड बना करके रखना है तो सारी चीज़ें अपने मन की बिल्कुल भी मत बताइए, चाहे कोई भी पर्सन सामने वाला क्यों ना हो, उसको उसके सामने आप एक राज बन के रहने चाहिए। जब जो चीज़ें बिल्कुल अनफोल्ड होती हैं उसके पीछे इंसान को, जैसे ये एक बंद दरवाज़ा है, अगर भूल भुलैया मूवी की एक एग्जाम्पल के तौर पे बात की जाए कि एक बंद दरवाज़ा है, उसके अंदर क्या हुआ था वो जानने की इच्छा करती है, मतलब लास्ट लास्ट मूवी में ये बंद दरवाजे का जो राज होता है, तो वो बंद दरवाज़ा जब तक बंद है तब तक ही वो अट्रैक्टेड है, लेकिन अगर वो दरवाज़ा खुल जाता है, वो राज सब कुछ खत्म हो जाता है, तो वो अट्रैक्शन भी खत्म हो जाता है। तो आप बस इतनी बातें समझ लीजिए कि आपके प्यार का अट्रैक्शन तभी तक है जब आप अपने अंदर कुछ ना कुछ राज रखते हैं। और ऐसा नहीं है कि रिलेशनशिप में कुछ चीज़ें छुपाने की ज़रूरत है, लेकिन सबसे पहले आपको ये जज करने की ज़रूरत है कि आप जिससे अट्रैक्टेड फील कर रही हैं, क्या वो सही में आपका सच्चा प्यार है? अगर हाँ, आपका आंसर है हाँ कि यही मेरा सच्चा प्यार है, तो बहुत सारी चीज़ें आगे भी आप इन्वॉल्व कर सकती हैं। लेकिन उसके भी कुछ टाइम ले टाइम के लिमिट है, कुछ ना कुछ बातों की लिमिट है कि आपको कब कौन सी चीज़ें करनी है और कितनी चीज़ें आप उनको हक में रूप में दे सकती हैं। कई बार क्या होता है कि बहुत सारे लोग इतने ओपन हो जाते हैं, इतने ओपन हो जाते हैं कि शादी के पहले भी उनके बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं जो कि सरासर गलत है। तो कोई भी लाइफ पार्टनर अगर आपका क्यों ना हो, अगर आपकी उनसे शादी नहीं हुई है, आपको पूरी तरह से उनके ऊपर विश्वास नहीं है, तब तक आप अपने सारी चीज़ें अनफोल्ड बिल्कुल ना करें। अगर आप अनफोल्ड करती हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, चाहे लड़का हो या लड़की हो, आपको नहीं पता होता है कि समय कैसा है। और एक व्हाट्सएप का स्टेटस मैंने देखा था कि ये जो ज़माना है वो है स्क्रीनशॉट्स का, वो है कॉल रिकॉर्डिंग का, तो कभी पे भी इतना विश्वास किसी पे भी मत करिए कि वो आपका गलत इस्तेमाल कर ले। किसी इंसान पे इतना भरोसा बिल्कुल ना करें। हाँ, अगर आपको भरोसा है, अगर आपका वो लाइफ पार्टनर बनने के लायक है और शादी के बाद आप बहुत सारी चीज़ें आप ओपनली कर सकते हैं, लेकिन शादी के पहले बहुत सारी चीज़ों का लिमिटेशन होता है, बातों का लिमिटेशन होता है, अपने एक्टिविटीज़ का लिमिटेशन होता है, उनको कर इसको आपको भूलना नहीं है, मतलब लिमिटेशन को भूलना नहीं है, क्योंकि आपके माँ बाप ने आपके ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा किया है। प्यार मोहब्बत एक अलग चीज़ है और अपने लिमिटेशन को खोना एक अलग चीज़ है। तो आप बहुत समझदार हैं, इसलिए आप उनके लिए अट्रैक्शन का जो सेंटर है आप तभी बन पाएंगे अगर आप कुछ ना कुछ राज को होल्ड करके रखते हैं। अगर राज खत्म तो अट्रैक्शन भी खत्म, सिंपल सी बात है। Hopefully this video helps you. Thank you so much for watching.